Friends, welcome back to my channel once again. तो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से। तो फाइनली उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से एक नया नोटिस आ गया है और इस वीडियो में हम इस नोटिस के साथ साथ उत्तराखंड बीडीओ, बीपीडीओ रिजल्ट और कनिष्ठ सहायक रिजल्ट के बारे में बात करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं विभिन्न चयनों में ओबीसी के प्रमाण पत्रों में त्रुटि यहाँ पर पाई गई है। तो अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं, आपने अप्लाई करके रखा है, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको बहुत परेशानी हो सकती है। इस परेशानी से बचने के लिए आपके पास क्या समाधान है वो देखिए आयोग ने आपको बताया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अवगत कराना है कि आयोग द्वारा किए जा रहे विभिन्न चयनों में अभिलेख सत्यापन के दौरान यह स्थिति आई है कि कई अभ्यर्थियों के पास वैध या निर्धारित अवधि का ओबीसी प्रमाण पत्र नहीं है। प्रारंभ में ऐसी स्थिति आने पर कुछ मामलों में आयोग द्वारा संबंधित जिला प्रशासन से स्पष्टीकरण भी लिया गया, किंतु सही स्पष्टीकरण न आने के बाद आयोग द्वारा बैठक में इस मामले को रखकर व्यापक विचार विमर्श किया गया। आयोग अपने विज्ञापन में यह स्पष्ट करता है कि अभ्यर्थी को आवेदन के अंतिम तिथि तक ओबीसी प्रमाण पत्र सहित सभी पात्रताओं के वैध प्रमाण पत्र धारण करना आवश्यक होना चाहिए। इसलिए कहा भी जाता है कि जितने भी डॉक्यूमेंट आप लगाएं उनकी वैलिडिटी जिस दिन नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है उसके पहले पहले का होना चाहिए, उसके बाद का जो है वो इनवैलिड करार दिया जाता है। काफ़ी कैंडिडेट्स इस तरह के कमेंट करते हैं, तो इसका रिप्लाई जो है आयोग ने दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी अभ्यर्थियों के लिए समान नीति का पालन आवश्यक है, अतः भविष्य में सभी अभ्यर्थियों को निर्धारित तिथि तक धारित वैध प्रमाण पत्र होना आवश्यक है, अन्यथा समन्वयक प्रमाण पत्र धारित नहीं होने पर अभ्यर्थी का अभ्यर्थन निरस्त कर दिया जाएगा। तो इसलिए बहुत आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, यानी कि जो अपने आपके डॉक्यूमेंट हैं वो जिस दिन नोटिफिकेशन रिलीज होता है उसके पहले का बना होना चाहिए। अब बात आते हैं बीडीओ बीपीडीओ के रिजल्ट के संबंध में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गाइस, काफ़ी जो है ईमेल के द्वारा भी आयोग से ये पूछा जा रहा है और काफ़ी कुछ संपर्क साधने की भी तैयारी की जा रही है कि बीडीओ बीपीडीओ का रिजल्ट कब आएगा। तो फाइनली ये है कि 10 अप्रैल के आसपास, नहीं तो आपको 12 तारीख के आसपास, यानी कि 10 और 12 के बीच में आपको जो है बीडीओ बीपीडीओ को रिजल्ट देखने को मिलेगा और उसके ठीक 15 दिन के बाद आपको कनिष्ठ सहायक का भी रिजल्ट देखने को मिल सकता है। तो जो अपडेट हमारे पास आ रही है फिलहाल यही है कि 10 से लेकर 12 के बीच में आपको जो है बीडीओ बीपीडीओ का रिजल्ट देखने को मिल सकता है। आज हो गई छः तारीख, बस कुछ ही चार पाँच दिन का इंतजार है, आपको बीडीओ बीपीडीओ का रिजल्ट देखने को मिलेगा। और उसके अलावा अगर काफ़ी कैंडिडेट्स उसमें कट ऑफ को लेकर चिंतित है, लेकिन जिन कैंडिडेट्स के सिक्सटी प्लस हैं, specially in the general category, they can understand safe, ठीक है। बाकी अब क्या कट ऑफ आती हो तो आने वाला समय बताएगा, लेकिन फिलहाल जो है अगर सिक्सटी फाइव से ऊपर है, आप जनरल कैटेगरी में हैं तो आप सेफ हैं और दो चार दिन का और इंतजार करिए और दस पंद्रह दिन बाद आपको कनिष्ठ सहायक का भी रिजल्ट देखने को मिलेगा। बाकी कोई भी अपडेट आएगी हम आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। बाकी आप इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं, दोनों का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching me. जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।